नमस्कार, News4Nation में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ युवराज। अगर आप महंगाई से बचना चाहते हैं तो इसके संकेत अभी फ़िलहाल के दिनों में नहीं दिख रहे हैं। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि एक बार फिर से सरकारी ऑयल कंपनियों ने गैस के दामों में वृद्धि कर दी है और वृद्धि एक बार फिर से पच्चीस रुपए की हुई है। अब आपको बताते चलें, पिछले एक महीने में यह चौथी बार ऐसा मौका आया है जब गैस के दामों में इतनी वृद्धि हुई है। अब जहां जनता एक तरफ पेट्रोल और डीजल के मूल्य वृद्धि से परेशान चल रही थी, वहीं दूसरी तरफ अब रसोई गैस के बढ़ते दामों ने जनता के पसीने छुड़ा दिए हैं। रसोई में उनके जायके का स्वाद बिगड़ता हुआ दिख रहा है क्योंकि लगातार बढ़ती महंगाई ने जनता को निरस्त कर दिया है। अब बात की जाए पेट्रोल डीजल की, तो पेट्रोल डीजल पर भी लगने वाला सेस बढ़ा दिया गया है। अब कल ही राजधानी में टेम्पू चालकों ने अपनी मनमर्जी से अपने किराए को बढ़ा दिया। इस कारण भी एक तरह का असंतोष ग्राहकों में दिखा। अब ऑटो चालकों का कहना था कि लगातार बढ़ते पेट्रोल डीजल के दाम से उन पर खासा प्रभाव पड़ रहा है, मगर अब जिस तरह से सरकारी ऑयल कंपनियां अपना रुख अख्तियार कर रही हैं, उससे यह साफ है कि जनता में खास आक्रोश फिर से दिखने वाला है। अब लगातार बढ़ते महंगाई से जनता किस तरह का रुख अपनाने वाली है, यह तो समय की बात होगी, मगर लगातार एक महीने में चौथी बार मूल्य वृद्धि यह दर्शाती है कि जनता पर खास प्रभाव अभी घटने वाला नहीं है। उनकी जेब हमेशा ढीली ही हो रही है। अब आपको इस खबर के बारे में विस्तार से बताते हैं कि आखिर कब तक जनता को इतनी महंगाई से छुटकारा मिलने की उम्मीद है। देश के बड़े हिस्से में Lpg सब्सिडी तो खत्म हो ही गई थी, अब कीमतें बेलगाम हो रही हैं। सरकारी तेल कंपनियों ने सभी तरह की रसोई गैस की कीमत में सोमवार से 25 रुपए प्रति सिलेंडर की वृद्धि का फैसला किया है। पिछले एक महीने में तेल कंपनियों ने रसोई गैस का दाम 125 रुपए बढ़ा दिया है। यह वृद्धि सब्सिडी, गैर सब्सिडी और उज्ज्वला योजना के कनेक्शन सब के लिए है। विमान ईंधन के दाम में भी तीन हजार छः सौ तिरसठ रुपये प्रति किलो लीटर की बढ़ोतरी की गई है। आम घरों में इस्तेमाल होने वाले 14.2 किलोग्राम वाले Lpg cylinder की कीमत में एक महीने में 125 रुपये प्रति सिलेंडर की वृद्धि की गई है। दिसंबर 2020 के बाद की बात करें तो कुल वृद्धि 175 रुपये की हो चुकी है। सोमवार को पेट्रोल और डीजल के दाम में मामूली इजाफा किया गया है। तो जैसा कि आपने देखा, एक रसोई गैस जो कि 14.2 किलोग्राम का होता है, उसकी कीमत पिछले एक माह में 125 रुपये बढ़ चुके हैं। और अगर दिसंबर से बात की जाए तो एक घरेलू गैस की कीमत 175 रुपये से बढ़ चुके हैं। अब बात की जाए जनता पर बढ़ते महंगाई को देखते हुए, जहां पेट्रोल और कीमत में भी आग लगी हुई है, वहीं लगातार सरकारी ऑयल कंपनियों की ऐसी बेरुखी से भी जनता खासी नाराज हो रही है।
लगातार बढ़ते महंगाई ने जनता को एक तरफ ढकेल दिया है और फिर केंद्र में बैठी बीजेपी सरकार को निशाने पर ले लिया है। लगातार केंद्र सरकार से जनता सवाल करते आ रही है कि आखिर महंगाई की ये मार कब तक उन्हें झेलनी पड़ेगी, क्योंकि लगातार बढ़ती महंगाई से अब यह साफ हो गया है कि जनता को खासा प्रभाव पड़ रहा है। वहीं पेट्रोल की बात की जाए तो पेट्रोल और डीजल के रेट पर भी मामूली इजाफा किया गया है, मगर राजधानी में बात की जाए तो पेट्रोल अभी भी चौरानवे रुपये प्रति लीटर बिक रहा है। वहीं डीजल की बात की जाए तो डीजल भी पचासी रुपये से अधिक प्रति लीटर के मूल्य से बिक रहा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि सरकार जनता को इस मुश्किलात से कब छुटकारा दिला पाती है और फिर जनता को इस महंगाई की बोझ से कब छुटकारा मिलता है। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. यहाँ आपको मिलेगी खबर, खबरों से भी आगे। धन्यवाद।